Is this your reality that you've been hiding since so many days?
We have our conversation. Let's, let's not talk in front of this girl.
Is this your you bloody this man?
I'm this.
देख रहा है यार, इतनी इज्जत मत गिरा अपनी।
मत कर, ठीक है, ठीक है।
हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Bebika Dhruve के बारे में। जब से बेबिका bigg boss में शो में आई है, उन्होंने तहलका मचा के रखा है। बेबिका कॉन्स्टेंटली न्यूज़ में रहती है, लेकिन for all wrong reasons. Bebika की बदतमीजी इतनी बढ़ गई कि सलमान खान को भी उन्हें डांटना पड़ गया, जबकि वो रियोन एस्ट्रोलॉजर जनार्दन धुर्वे की बेटी है। उनका लहजा रखते हुए सलमान खान ने फर्स्ट वीकेंड के वार पे बेबिका को कुछ नहीं बोला था, लेकिन इस बार बेबिका ने सारी हदें पार कर दी है। तो अगर आप बेबिका के बारे में और जानना चाहते हैं, कैसे निकली थी और अपने शो से खुद निकली थी या उन्हें बदतमीजियों की वजह से निकाल दिया गया, किसे डेट कर रही है बेबिका और उनका ये फैशन सेंस आता कहाँ से है, ये सब कुछ जानने के लिए don't forget to watch the video till the end. Bebika एक डेंटिस्ट, एस्ट्रोलॉजर और एक्ट्रेस है। बेबिका शो भाग्य लक्ष्मी में देविका ओबरॉय का कैरेक्टर प्ले कर रही थी। उनके एग्जिट के फॉर्मल रीजन की बात करें तो कहा गया था कि बेबिका की को स्टार के साथ नहीं बन रही थी, इसलिए बेबिका ने शो छोड़ दिया। जो लोग bigg boss को फॉलो कर रहे हैं वो बेबिका के नेचर को अच्छे से जानते हैं, तो हम पूरी तरह से मान सकते हैं कि उनकी उनके को स्टार से नहीं बनी होगी। इनफैक्ट बेबिका का किसी के साथ बनना मुश्किल ही है, लेकिन this is not it. Bebika ने शो के कास्ट एंड क्रू पे एलिगेशन लगाए कि वो उन्हें बहुत गलत तरह से ट्रीट कर रहे थे। भाग्य लक्ष्मी बेबिका का पहला शो और उनका एक्सपीरियंस बहुत ही बेकार रहा। She said, I went through a phase in my personal life where some of my co-stars were ill-treating me and I had my share of bad experience of there. So the reason for quitting the show was not Bigg Boss O T T two, but because of the mistreatment that I got on the set by the cast and crew. Bebika का पैटर्न रिपीट होता दिख रहा है। ये बात पहले पता चलती तो हम बेबिका पे बिलीव भी कर सकते थे, लेकिन बेबिका शो में भी यही कहती रहती है। पहले खुद लोगों को हद से ज़्यादा प्रोवोक कर देती है, सबसे बदतमीजी से बात करती है, फिर कोई पलट के कुछ बोले तो विक्टिम कार्ड प्ले करने लगती है। शो की एग्जिट में भी सेम ही दिख रहा है।
Is this your reality that you've been hiding since so many days?
We have our conversation. Let's, let's not talk in front of this girl.
Is this your you bloody this man?
I'm this.
अब बात करते हैं बेबिका के फादर और उनके फैमिली के बारे में। बेबिका की पांच बहनें हैं और दो भाई हैं। बेबिका के फादर है पंडित जनार्दन जी। वो एक बहुत ही बड़े रियोन एस्ट्रोलॉजर हैं। बड़े बड़े सेलिब्रिटी उनके पास जाते हैं। bigg boss के भी वो ऑलमोस्ट हर सीजन में आते हैं। इनफैक्ट बेबिका को भी उन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। उसी वजह से लोग कह रहे हैं कि बेबिका bigg boss में नेपोटिज्म के थ्रू आई है, क्योंकि पंडित जनार्दन जी तो bigg boss के साथ बहुत पहले से नाता है। बेबिका ने अपनी डेंटल स्टडीज कंप्लीट करने के बाद ड्रास्टिक वेट लॉस किया था। That was related to her love life. Apparently she was romantically involved with someone because of which she was motivated to lose her weight. ये बेबिका ने खुद एडमिट किया था। जब भी वो किसी से रोमांटिकली लिंक होती है उनका वेट लॉस हो जाता है। उस टाइम पे उन्होंने beauty pageant the international glamour project Miss India contestant में भी पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद बेबिका ने बहुत शोज के ऑडिशन दिए, बल्कि फिगर होने के बाद भी बेबिका कॉन्फिडेंट रही, जो कि बहुत लड़कियों के लिए इंस्पिरेशन है। फाइनली उन्हें सीरियल भाग्य लक्ष्मी मिला। इसके अलावा बेबिका को कुकिंग का सिर्फ शौक ही नहीं बल्कि वो एक्सपर्ट है।
पांच बहनें और दो भाई होने के वजह से उन्हें आदत है चालीस चालीस रोटियां बनाने की। बिग बॉस के घर में भी बहुत बार कंटेस्टेंट ने बेबिका की कुकिंग की तारीफ की है। एनीवेज, आपका क्या कहना है बेबिका के बारे में, हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। We hope आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। If yes तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें एंड ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।